Bihar board eleventh त्रिमासिक परीक्षा नवंबर का 2023 का देख सकते हैं, फिजिक्स का ओरिजिनल question paper है दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि मैं आपको बताऊंगा पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों का। तो पहले देखिए एक एक ऑब्जेक्टिव का मैं आंसर आपको बताता हूं फटाफट, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो दोस्तों। और एग्जाम जो है कब है आप लोग बताइएगा कमेंट में, आज ही एग्जाम है, ठीक ना, आज आपका एग्जाम है। फटाफट ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव डाउनलोड कर लीजिएगा, पीडीएफ मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को बस अंत तक देखना है आपको, सारा चीज़ मैं आपको बता दूंगा। देखिए दोस्तों एक से तीस तक आपका जो है प्रश्न रहेगा, जिसमें आपको पच्चीस गो ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है। तो चलिए हम तीसों ऑब्जेक्टिव का आंसर आपको बताते हैं। पहला करा है पृष्ठ तनाव की बीमा है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। एक का आंसर आपका डी हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा या पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप और whatsapp channel को ज्वाइनिंग कर लीजिएगा। वीडियो के लिंक, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ताकि दोस्तों अगले एग्जाम में भी आपको हेल्प मिले, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दो नंबर का रहा निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है, तो दो का आंसर आपका बी हो जाएगा, विस्थापन। तीन नंबर प्रश्न का रहा है कि अधिकतम क्षैतिज परास के लिए प्रक्षेप्य का प्रक्षेपण कोण होना चाहिए, तो तीन का आंसर आपका सी हो जाएगा, पैंतालीस डिग्री। अगला प्रश्न देख लीजिए, चार नंबर प्रश्न करें, यदि एम द्रव्यमान की वस्तु एक आर त्रिज्या वाले वृत्तीय पथ पर एक समान गति से घूम रही है तो वस्तु का क्रिया, क्रियारत अभिकेंद्रीय बल का मान होगा, तो चार का आंसर आपका डी हो जाएगा, एम यू बटे आर. पाँच नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि राकेट प्रक्षेपण किस सिद्धांत पर आधारित होता है, तो पाँच का आंसर आपका सी हो जाएगा, न्यूटन के गति नियम। चलिए छः नंबर प्रश्न कह रहा है कि किसी वस्तु के संवेग को तिगुना करने से उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी, तो छः का आंसर आपका क्या हो जाएगा, छः का डी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, सात नंबर। सात नंबर प्रश्न आपका कह रहा है, वीडियो का अंत तक देखिएगा क्योंकि मैं आपको बताऊंगा पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का। सात कह रहा है एक विमीय गति की व्याख्या करने के लिए कितने चारों, चारों की आवश्यकता होती है, तो इसका आंसर सात का आपका बी हो जाएगा, दो, चार या अक्ष। आठ नंबर का रहा है निम्नलिखित में से किसका विमीय सूत्र M L two, M L two T minus two है, तो इसका आंसर आठ का आपका ए हो जाएगा, कार्य यानी कि वर्क। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, नौ नंबर कह रहा है कि जब दूध को हम पी, मत्ते हैं तो मक्खन के अलग होने का कारण है, तो नौ का आंसर आपका बी हो जाएगा अभिकेंद्रीय बल। दस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान विषु विषुवत रेखा पर होता है, तो दस का आंसर आपका बी हो जाएगा न्यूनतम। देखिए दोस्तों ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, पूरा रट के जाना है एग्जाम में, पूरा छक्का मार के आना है आपको, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की है, तो ग्यारह का आंसर आपका सी हो जाएगा जे जे थॉमसन। बारह नंबर प्रश्न कर रहा है कि एसआई यूनिट में कितनी मुख्य भौतिक राशियां हैं, तो बारह का आंसर आपका ए हो जाएगा सात। तेरह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि एक माइक्रोन बराबर होता है, तो तेरह का आंसर आपका बी हो जाएगा दस पर पावर माइनस छः मीटर। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि बहत्तर किलो आ, कि बहत्तर के एम बटे एच हो एम एस माइनस वन में बदलने पर उसका मान क्या होगा, तो इसका आंसर चौदह का आंसर आपका सी सॉरी सी हो जाएगा, सी बीस मीटर प्रति सेकेंड। ठीक, चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न कह रहा है कि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी लिए एक समान के समानुपाती हो तो वस्तु की चाल, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, स्थिर रहती है। सोलह नंबर प्रश्न कह रहा है कि कार में लगे स्पीडोमीटर किसका मापन करता है, तो सोलह का आंसर आपका सी हो जाएगा तत्कालिक गति। उसके बाद देखिए दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न कह रहा है कि जब पृथ्वी की त्रिज्या आर और गुरुत्वीय त्वरण जी हो तो पृथ्वी की सतह से पलायन वेग है, तो सत्रह का आंसर आपका ए हो जाएगा रूट अंदर बड़ी आर जी, रूट अंदर टू बड़ी आर जी। अठारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि किसी पिंड का द्रव्यमान एम और वेग भी हो तो इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, तो अठारह का आंसर आपका अठारह का बी हो जाएगा वन बटे टू एम we square. चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि शक्ति का एसआई मात्रक है, तो उन्नीस का आंसर ए हो जाएगा वाट। बीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि नब्बे मीटर प्रति सेकंड चाल से गतिमान जीरो दशमलव जीरो चार के जी द्रव्यमान की कोई गोली लकड़ी के भारी गुटके में धंसकर साठ सीएम दूरी चलकर रुक जाती है, गुटके द्वारा गोली पर लगने वाला औसत अवरोधी बल क्या है, तो इसका आंसर बीस का आपका बी निकल जाएगा दो सौ सत्तर एन यानी कि न्यूटन। उसके बाद देखिए दोस्तों इक्कीस नंबर प्रश्न का किसी पिंड का संवेग पी का पी क्या होगा जब पिंड का द्रव्यमान एम तथा वेग भी हो, तो इक्कीस का आंसर ए हो जाएगा पी बराबर एम भी। बाईस नंबर प्रश्न का है किसी पिंड का द्रव्यमान पाँच के जी तथा त्वरण दो मीटर प्रति सेकंड है तो पिंड पर लगने वाला बल है, तो बाईस का आंसर आपका बाईस का डी हो जाएगा दस न्यूटन।
तेईस नंबर प्रश्न करा कि सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक जी का मान है, तो तेईस का आंसर ये हो जाएगा छः दशमलव छः सात दो गुना दस पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर मीटर स्क्वायर के जी के जी। उसके बाद चौबीस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि एक किलो वाट घंटा बराबर है, तो इसका आंसर चौबीस का ए हो जाएगा तीन दशमलव छः गुना दस पावर छः जूल। पच्चीस नंबर प्रश्न कर रहा है यदि ए सदिश बराबर two two I minus three J तथा बी सदिश बराबर three I plus two J हो तो सदिशों के बीच का कोण कोण, तो इसका करेक्ट आंसर पच्चीस का आपका सी हो जाएगा पाई बाय टू। उसके बाद देखिए दोस्तों छब्बीस नंबर कह रहा है कि लंबी दूरियों के मापन हेतु किस विधि का उपयोग करते हैं, तो छब्बीस का आंसर ये हो जाएगा लंबवन विधि। सत्ताईस नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती हो तो उस वस्तु की गति कहलाती है, तो सत्ताईस का आंसर ए हो जाएगा एक समान गति। अट्ठाईस नंबर प्रश्न देख लीजिए, अट्ठाईस का रहा सरल रेखा के अनुदिश गति को क्या कहा जाता है, तो अट्ठाईस का आंसर ये हो जाएगा सरल रेखीय गति। उनतीस नंबर और तीस नंबर लास्ट प्रश्न, उनतीस का रहा एक पारसेक बराबर है, तो उनतीस का आंसर ये हो जाएगा तीन दशमलव जीरो आठ गुना दस पावर सोलह मीटर। तीस नंबर प्रश्न का रहा है कि यदि पिंड का द्रव्यमान एम और गतिज ऊर्जा ई हो तो रेखीय संवेग होगा, तो तीस का आंसर ये हो जाएगा रूट अंदर टू एम ई। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल खोल लेना है, गूगल में सर्च करना है जनरल ट्वेंटी फोर न्यूज़, स्पेलिंग मिला लीजिएगा, जनरल ट्वेंटी फोर न्यूज़ लिख के सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर वेबसाइट दिखेगा general twenty four news dot in, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फर्स्ट नंबर में ही आपको पोस्ट दिखेगा Bihar board कक्षा ग्यारहवीं परीक्षा जो है इंग्लिश ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर, तो यहाँ सभी विषय का मिलेगा, ठीक ना, सिर्फ इंग्लिश का ही नहीं सभी विषय का मिलेगा। इस पर क्लिक करना है, बस आपको नीचे आ जाना है, जिस भी विषय का आपको डाउनलोड करना है। यहाँ देख सकते हैं जैसे फिजिक्स का डाउनलोड करना है तो ऑब्जेक्टिव यहाँ से, सब्जेक्टिव यहाँ से, सेक्शन बना हुआ है, ठीक ना, ऑब्जेक्टिव के लिए सेक्शन यहाँ से, सब्जेक्टिव के लिए सेक्शन यहाँ से। तो अभी आइए आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, हम पीडीएफ लगा दिए हैं, आके आप लोग फटाफट डाउनलोड कर लीजिए, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों।